आज जो बात करूंगा एक जैक्ली थोड़ा सा हट के वीडियो है एक ऐसा आज मैं आपको टूल्स दिखाऊंगा एक ऐसा इंडिकेटर आपको आपके सामने लिक्यां गाँ जो आपको एल्प करेगा कि किस प्राइस पे स्टॉक्स को खड़ीदना है और किस प्राइस प्राइ बैठे हुए जो बहुत बड़े-बड़े मार्केट में बहुत बड़े-बड़े प्लेयर हैं जो इन्वेस्ट कर रहे हैं डेली के अर्ड कर रहे हैं और वह ऐसा क्या टूल है जो यूज करके एक जैक्ली प्रॉफिट बना लेको बहुत लोग मेरे से पूशते हैं कि यार कैसे होता है कैसे लोग समझ लेते हैं कि इस प्राइस पर बताऊंगा उस इंडिकेटर के हैल्प से आप स्टॉक्स का मुव्मेंट और स्टॉक्स का प्राइस का आप बेसिक लेवल समझ जाओगे it means कहां खरीदना है और कितने रुपे के profits पे आप profit लेके निकल सकते हो stocks का moment है ऐसे तो आप समझ नहीं पाओगे कब खरीदना है और कब बेचना है तो आज मैं आपको जो indicator बताऊंगा exactly वो कौन सा indicator है मैं RSI की बात कर रहा हूँ RSI ये कैसा indicator है जिसके help से आप easily stocks को कब खरीदना है और अपना profit लेके जो भी आपको मुनाफा लेना है मुनाफा लेके निकल सकते हो exactly अब RSI है क्या देखो एक ये technical indicator है अब मैं आपको formula नहीं बताऊंगा formula में बहुत ज़्यादा आप डेली अगर अमानलों को stocks का price चलदा तो formula लेके नहीं बैठोगे मैं आपको chart के थुरू समझा दूँगा और हर बेव साइट पे आपका अगर demit account है तो वहाँ भी technical charts में आपको RSI अबिलेबल होगा अगर किसी stock का price zero चल गया it means कि उसमें अब ज्यादा खरडारी होगा exactly अब ज्यादा खरडारी होगा हाला कि कोई stocks का अगर देखा जाए तो zero जल्दी नहीं जाता लेकिन जो zero level है उसमें ज्यादा खरडारी होगी जो उपर का 100 level है इट मिन्स कि उसमें ज्यादा लोग बेचेंगे ज्यादा sell out करेंगे लोग जो मुनाफा लेकर चुके हैं जो profit बना चुके हैं वो 100 point पे वहाँ sell out करेंगे और जो zero है जो लोग अब यहाँ पे अपना एक नया stocks buy करेंगे इट मिन्स कि अपना buying position बनाएंगे और profit बना देंगे देखो 0-100 लेबल का RSI का range होता है अब इस 0-100 लेबल के बीच में एक stock का movement होता है तो हम जो range लेंगे यहाँ पे 20 से और 80 का range लेंगे exactly 20 और 80 का range एक ऐसा है कि बहुत ही low risk के साथ है इट मिन्स की आप ज्यादा tension नहीं है जब stocks का RSI 20 आया इट मिन्स की अब वहां से आप अपना positions बना सकते हो जब किसी stocks का range 80 गया इट मिन्स की अब वहां से आपको हटना है वहां से निकलना है क्योंकि अब वह गिरेगा इट म करेंगे तो इस रेंज पर आप काम कर सकते हो सबसे पहले मैं आपको चार्ट के थूरू RSI को समझाता हूं तो सबसे फर्स्ट में आप देखो जहां जहां मैंने green sign दिया है इट मिन्स की वह बाय का signal है क्योंकि वह 20 के नीचे है जब भी किसी stocks का RSI 20 के नीचे आ रहा है इट मिन्स की आप बाय कर सकते हो तो यहां पर देख सकते हो यहां पे 20 के नीचे आया सबसे फर्स्ट पोजीशन यहां पर बाय कर सकते हो और जैक्ली जो आपका प्रॉफिट है जो भी 20-30 रुपे एक आप टारगेट लेकर चल रहे हो आप लेकर निकल सकते हो तो यहां पर इस जीरो से 100 का रेंज है इसमें 20 जो है आपको बाइंग का लेबल रखना है और जो 80 देख रहो वो सेलिंग का लेबल रखना है इन दो रेंज पर हम काम करेंगे 20 से 80 पर हम स्टोक के मूवमेंट को देखेंगे उसका RSI देखते रहेंगे और इसली हमें पता चल जाएगा कि आपको रेंज रखाए का बता प्रोत जो अभी मैं आपको डाटा सम्झा रहा हूं यह तीन महीं दो महींने में आप प्रॉफित बना सकते हो मैं इन्तरदे helper की बात नहीं कर रहा हूं जो पोजिशन च्रीडिंग है उसकी हूँ बात कर रहा हूं तो आप एक महींने और 50 रुपए 20 से 30 रुपए का डिफेंस दे रहा है तो इसली आप प्रॉफिट बना सकते हो मैं आपको अब लाइव इंग्जामपल के साथ समझाता हूं ले चलता हूं अपने केंप्पूटर के स्क्रीन पे और वहां पर मैं आपको समझाता हूं कि कैसे आप किसी स्टॉक्स का म और तीन महिने के डाटा मैंने RSI का भी यहां निकाला देख सकते हो इनफोसिस का जो RSI है उसका डाटा भी मैंने यहां निकाला है तो अब आपको यहां पर देखो देख सकते हो कि यह प्राइस जो है यहां पर हाई है और अगर इसका डाउन देखोगे इस पटिकुलर चार यहां पर देखने को मिल रहा है और सिर्फ आप अगर टाइम रेंज का कंपेर करोगे तो यह मार्च 5 का डाटा है और यह आपको देखने को मिल रहा है मार्च 19 का मतलब 10-15 दिन में आप प्रॉफिट यहां बना सकते हो अगर चलो अगर आप इस इस लेवल पर भी बाई करते ह हो और जाके अगर आप 665 रुपए के 665 रुपए के लेवल पर सेल करते हो तो अगर आप लोंग टाइम भी इन्वेस्ट कर रहा है तो आप आप आरेसाइए के हेल्प से आप इसमें अर्निंग कर सकते हो और आप अपने इंवेस्ट्मेंट को बहुत ज्यादर स्टॉंग ब बाय करना है और देखो जब आरेस इसथा है तो जैसे आप देख पारे हो चार्ट में यहां पर आरेसाइ बीस अर अगर आप इस लेबल पे भी बाय करते और इसने में पर झालेवल यहां पर आपन सो तो यहां पर प्राइस देख सकते हो कि जो प्राइस हॅ कि 0 50 yeah half 88 पर्ण जैसा सेर हो जैसा स्टॉंग सेर हो उतना आप देखे कि कितना परसेंट का इसका डिफरेंस है और उतने परसेंट पे आप अपना मुनाफ़ा लेके निकल जाए जैसे ही आप 20 आरेसाई देख रहे हो यहां पे बाए करोगे और अगर आपको मुनाफ़ा अच्छा हो रहाइट जैसे आप यह देखो कि जो सेर है आपको कितना पॉफिट लेके निकलना ज्यादा सोट टाइम के लिए तो पॉफिट कम रखना है और ज्यादा लॉंग टाइम के लिए तो प्रॉफिट का आप रेंज ज्यादा रख सकते हो तो यहां पे अगर आप 20-30 रुपे का भी करना आपको यहां पर सिगनल देखने को मिलेगा अब अगर आप नहीं देखोगे एक सेकेंड के लिए आप आराइस ही को ग्राफ माद ना देखो और अगर आप सिर्फ इस स्टॉक का मुमेंट देखोगे तो एक्जेक्टली आप अंदाजा नहीं लगा सकते हो कि कहां पे करना अब यहां से यह स्टॉक्स उपर जाएगा अब यह स्टॉक्स नीचे जाएगा तो यहां पर आप ग्राफ देख सकते हो जब आरेसा ही 20 के राउंड चला गिया almost 20 के round अगर 20 के नीचे चला गया तो यहाँ पे आप buy कर सकते हो जो buy का signal मिल रहा है almost आप देख सकते हो कि यहाँ पे buy का signal मिल रहा है तो अगर आप इस range पे भी almost 174 पे भी अगर खरीद रहे हो तो यहाँ पे आपको जाके जब इस range से उपर आप जाओगे almost देखोई इस price पे जा रहे हो तो यहाँ पे आपको 184 का यहाँ पे price मिल रहा है almost आपको एक से डेड़ महीने में आपको 10 से 15 रुपे का difference इस stock में देखने को मिल रहा है तो यहाँ पे आप profit बना सकते हो आपको हमेशा ध्यान देना है कि जब RSI 20 से नीचे जाए जब जाके आप जब आपको अच्छा profit दिखे जब आपके जो भी buying price है उससे कहीं ज्यादा आपको profit देखने लगे ओल्मोस्ट 10 से 15 रुपे यह चोटे stocks हैं जो price का range है वह बहुत छोटा है इसका तो इसमें आपको profit का difference भी कम रखना पड़ेगा 14 से 15 रुपे के difference में लेके इससे निकल सकते हो तो देखो जहां जहां आप देख रहे हो जहां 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 यह गिरह है ओल्मोस्ट आप देख सकते हो जहां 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 से 15 तो आप पर आप का चार्ट दिखाया और तीन महिने का data था तो उसमें इंडिकेशन आप देखके समझ गया है कि exactly यहां पर एक profit तो आप बनाई सकते थे exactly एक profit तो बनाई सकते थे तब भी आप एक महीने डेड़ महीने और दो महीने के लिए कोई positional trade कर रोई इस कि आपको profit बनाना है किसी इस stocks को आप अगर select कर तो उस stocks पे किस price में इंटर करना है यह बहुत ज़रूरी है तो RSI के help से आपको एक indication मिल जाता है कि अब इस price पे हम इंटर कर सकते हैं और अपना profit बना सकते हैं तब आपको आप indication समझ में आ गया होगे कैसे बाय करना और कब बाय करना और कैसे आप अपना profit लेकर निकल सकते हो देखो अगर आपको बहुत ज़्यादा detail चाहिए इस particular topic पे तो आप comment box में query generate करो मैं और detail में इस पर वीडियो लेकर आऊँगा यह वीडियो कैसा लगा कुछ कुछ भी query हो आप comment box में आए आने वाले टाइम में बहुत सारी वीडियो लेकर आऊँगा लेकिने खांबल रिकेस्ट अभी तक चानल को नहीं किया सब्सक्राइब लाइक है तो अभी स्टार्ट करें फिर मिलेंगे एक नए वीडियो के साथ तब तक के लिए जैए जैबा कर दो